हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्लास टेंथ की मैथ से Quadratic इक्वेशन से एक क्वेश्चन लेकर के आया हूं। तो इस वीडियो में मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 4.1 का क्वेश्चन नंबर 2 का फर्स्ट पार्ट है। तो जो क्वेश्चन नंबर 2 है उसमें पूछा गया है कि रिप्रेजेंट इन Quadratic इक्वेशन। तो देखो, अब इसमें हमें ये जो पूरा क्वेश्चन है इसका सॉल्यूशन नहीं निकालना है, इसके रूट नहीं फाइंड करने हैं, केवल Quadratic इक्वेशन के फॉर्म में बताना है। तो चलिए फिर क्वेश्चन पढ़ते हैं। The area of a rectangular plot is 528 metre square. The length of the plot in metres is one more than twice its breadth. We need to find the length and breadth of the plot. तो यहाँ पर इन्होंने बोला है कि जो लेंथ है ना उसका वो मीटर में है और वो ब्रेथ से वन मोर है, ठीक है, लेकिन ब्रेथ का हमें ट्वाइस करना है। क्या करना है? ट्वाइस। यहाँ पे देखो बोला है ट्वाइस, ट्वाइस का मतलब होता है टू से मल्टीप्लाई। रेक्टेंगुलर का मतलब होता है रेक्टेंगल। मान लीजिए कि जो हमारा प्लॉट है वो ऐसे है, ये हो गया हमारा rectangular plot, ठीक है। इसका जो ब्रेथ है उसको अगर हम एक्स लेट कर लें तो ये हमारा लेंथ होता है। लेंथ जो होगा पहले तो वन प्लस हो जाएगा और ब्रेथ के ट्वाइस हो जाएगा, ठीक है। ट्वाइस मीन्स दो गुना, टू टाइम्स मल्टीप्लाई। तो ब्रेथ को अगर आप x मानोगे तो पहले तो हमें इसे ट्वाइस करना पड़ेगा, यानी कि टू एक्स, और वन मोर का मतलब वन ऐड कर देंगे, ठीक है। तो इसी चीज को हमें यहाँ पे लिखना है। Solution, let the breadth of the plot be x meter and अब जब ब्रेथ को आपने b लेट कर लिया तो लेंथ हो जाएगी two x plus one and length is, तो यहां पर जो लेंथ हो जाएगी वो हो जाएगी two x plus one metre, okay. लेकिन इस क्वेश्चन में आपको ये एरिया दिया गया है। अब देखो rectangular plot का जो एरिया होता है वो एल इंटू बी होता है। क्या होता है? एल इंटू बी होता है। Then according to question area is equal to L into B. अब एरिया की वैल्यू हमें दिया है 528 और लेंथ दिया है हमारे पास ये टू एक्स प्लस वन जो कि हमने लेट किया है, टू एक्स प्लस वन, और ब्रेथ हमने कितना लेट किया है, ब्रेथ हमने एक्स लेट किया है, तो वो भी इंटू में हो जाएगा एक्स। अब ये दोनों मल्टीप्लीकेशन में आएंगे तो देखो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो two into x two x square और ये प्लस लगा देंगे एक्स इंटू वन एक्स, कितना हो गया two x square plus x. अब देखो इधर हो जाएगा हमारा 528 अब चाहे आप इसको राइट साइड में करो चाहे इसको लेफ्ट साइड में करो, बात वही रहेगी, वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा। तो फिलहाल मैं इसको उधर भेजूंगा, ये प्लस साइन के साथ है, उधर जाके माइनस साइन के साथ हो जाएगा। तो इधर हो जाएगा zero, two x square plus x minus five hundred twenty eight, ठीक है। ये तो हमारा Quadratic इक्वेशन बन गया। अब मैं इसको ऑर्डर में अरेंज कर देता हूँ, इसको हम पहले राइट करते हैं और जीरो को बाद में राइट करते हैं। तो मैं इसको बस लिख दूंगा, इसका ऑर्डर चेंज कर दूंगा, two x square plus x minus five hundred twenty eight is equal to zero. यही हमारी Quadratic इक्वेशन बनेगी। और इस क्वेश्चन में केवल और केवल इसको Quadratic इक्वेशन के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना था, इसका जीरोज या आंसर फाइंड नहीं करना था। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।